नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines Bihar और मैं हूं आपके साथ प्रियांक सौरभ। Hyderabad में बीते दिनों डॉक्टर प्रियंका रेड्डी के साथ हुए अमानवीय व्यवहार, दरिंदगी को लेकर जहां देश भर में आक्रोश का माहौल है, वहीं Bihar में भी एक ऐसी घटना सामने आई। Bihar की राजधानी पटना से करीब 100 किलोमीटर की दूरी पर स्थित बक्सर जिले के इटाढ़ी थाना क्षेत्र के कुकढ़ा गांव में एक युवती को जलाकर मार दिया गया। पहले कहा जा रहा है कि उसके साथ गैंगरेप हुई, फिर उसे गोली मारा गया और उसके बाद उसे जला दिया गया। इस घटना के बाद लोग आक्रोशित हैं। इस घटना को लेकर आरोपियों को कड़ी सजा दिलाने की मांग कर रहे हैं। वहीं इस घटना को लेकर DM Raghvendra Singh लोगों से अपील कर रहे हैं कि किसी भी तरह की अफवाहें न फैलाएं। आप सुनिए कि वहां के DM Raghvendra Singh क्या कुछ कहते हैं।
पोस्टमार्टम किया गया है और जो भी पुलिस इन्वेस्टिगेशन है वो भी चल रहा है। वुंड की बात आ रही है, वुंड वेरीफाई किया गया है पोस्टमार्टम रिपोर्ट के द्वारा भी। बाकी अभी अन्य चीज़ें जो है कंफर्मेशन के साथ नहीं कही जा सकती हैं। तो इस परिस्थिति में हम लोगों का सभी से अपील होगा कि किसी भ्रामक न्यूज़ में ना आए और किसी भ्रामक खबर को प्रसारित भी ना करें और इसका एज ऑन मेरिट जो है ढंग से उद्भेदन होता है जैसा सभी कांडों में, वैसा इसमें भी होगा। कोई बचेगा नहीं, कोई छूटेगा भी नहीं। तो सभी लोग शांति व्यवस्था बनाए रखें, हम लोगों की यही अपील है सभी से।
सर जो रेप की बात आ रही है क्या स्थिति क्या सच?
उसके बारे में अभी कंफर्मेशन नहीं है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट अभी जब तक फाइनल नहीं आ जाता है तब तक उसके बारे में कहना।
तो आपने सुन लिया, जिलाधिकारी राघवेंद्र सिंह ने सीधे तौर पे कहा कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट अभी आना बाकी है, क्या कुछ हुआ है इसका भी खुलासा हो जाएगा। साथ ही साथ उन्होंने ये अपील किया है कि जो इस तरह की अफवाहें न फैलाएं और किसी भी तरह की जो गंभीर बातें हैं उसको लेकर सनसनी अगर फैलता है तो इसके इसे रोकने का काम करें, क्योंकि समाज में तनाव नहीं बने। तो आप लगातार हम आपको वो खबरें बता रहे हैं जो कि बक्सर से आई है। बक्सर में भी इस तरह की वारदात सामने आई है। डॉक्टर प्रियंका रेड्डी को जिस तरीके से पहले गैंगरेप किया गया Hyderabad में, फिर उसे जिंदा जलाकर मार दिया गया, फिर उसी तरह की एक घटना सामने आई बक्सर से। बक्सर के इटाढ़ी थाना क्षेत्र के कुकढ़ा गांव की यह घटना है, जहां पर एक युवती के साथ गैंगरेप किया गया, फिर उसे गोली मारकर हत्या कर दी गई और फिर उसके बाद उसे पुआल में रखकर जलाने का प्रयास किया गया। बाद में ग्रामीणों ने देखा कि अधजला लाश पड़ा हुआ था, जिसके बाद ग्रामीणों ने पुलिस को बताया और इस मामले को लेकर इलाके में सनसनी मच गई। देश भर में इस तरह की घटनाओं को लेकर लगातार लोगों का आक्रोश जारी है। लोग इस तरह की घटना को अंजाम देने वाले अपराधियों को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने की मांग कर रहे हैं। वहीं इसको लेकर सियासत भी लगातार जारी है। नेता प्रतिपक्ष tejashwiyadav ने भी सरकार पर हमला बोला है। वहीं राबड़ी देवी जो कि विधान परिषद में नेता प्रतिपक्ष हैं, उन्होंने भी सरकार को खूब घेरा है। उन्होंने एक साथ कई सारे ट्वीट्स किए हैं और सरकार को जमकर लताड़ा है। तो देखने वाली बात होगी कि राबड़ी देवी ने जो Bihar सरकार पर आरोप लगाए हैं या Bihar सरकार के तमाम जो नेता हैं, Bihar सरकार पक्ष के जितने भी नेता हैं, उन लोगों को उन्होंने कई बातें कह दी हैं। तो इन सबको लेकर सियासत और भी क्या रंग लाती है, वो साथ ही साथ बक्सर मामले को लेकर क्या कुछ नई बातें सामने आती है, इससे भी हम आपको रूबरू कराएंगे। इसके लिए आप बन रहे हैं Headlines Bihar के साथ। धन्यवाद।